सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे हिंदी पाठ्य पुस्तक भाग चार का पाठ नंबर चार है शौक यही अरमान यही। इस पाठ में हम ये रीड करेंगे कि जो देशभक्ति की भावना है उसे हमें कभी भी दिल से नहीं निकालना चाहिए और हमें देश के हित के कार्यों में काम करना चाहिए, सीख लेनी चाहिए कि हमें अपने देश के लिए कैसे काम करना है। तो चलो बच्चों, अब हम शुरू करते हैं। है शौक यही अरमान यही, हम कुछ करके दिखलाएंगे, मरने वाले दुनिया में हम अमरों में नाम लिखाएंगे। तो इस पैराग्राफ में हमें क्या बताया है कि हमें यही शौक है, यही इच्छा है कि हम कुछ करके दिखाएंगे, मरने वाले दुनिया में हम अमरों में नाम बनाएंगे। अमर क्या होता है बेटा? अमरों क्या होता है? कभी ना मरने वाला। जो सिपाही होता है वो हमारी देश की सेवा करता है और वो जब मरता है तो वो कभी भी किसी के दिल से नहीं मरता, वो अमर हो जाता है। ठीक है, तो वो क्या कहना चाहते हैं, हमारी यही इच्छा है, हम यही करना चाहते हैं, यही करके दिखलाएंगे कि मरने वाले दुनिया में हम जब भी मरेंगे तो अमर होकर मरेंगे, देश की सेवा कर कर मरेंगे। आगे है, जो लोग गरीब भिखारी है, जिन पर ना किसी की छाया है, हम उनको गले लगाएंगे, हम उनको सुखी बनाएंगे। तो इस पैराग्राफ में हमें क्या बताया है, जो लोग गरीब और भिखारी हैं, जो बहुत गरीब है, भिखारी है, जिन पर किसी का छाया छुआ नहीं है, जिनका कोई साथी नहीं है, हम उनको गले लगाएंगे और उनकी सुखी जीवन हम सुखी बनाएंगे। आगे है, जो लोग अंधेरे घर में है, अपनी ही नहीं नज़र में है, हम उनके कोने कोने में उद्यम का दीप जलाएंगे। तो क्या बोला इस पैराग्राफ में, जो लोग अंधेरे में हैं, जो लोग, जिन लोगों का घर अंधेरे में है, it mean जो बिल्कुल ही लाचार है, गरीब है, भिखारी है, उनके ही नज़र में, वो अपनी नज़र में गिर चुके हैं, वो कुछ करना नहीं चाहते, तो उनके घर में हम दीप जलाएंगे और उनके उद्यम मतलब उनको परिश्रम के लिए कहेंगे कि उन्हें भी काम करना चाहिए, वर्क हार्ड करना चाहिए, अपनी देश की सेवा करनी चाहिए। आगे है, जो लोग हार कर बैठे हैं, उम्मीद मार कर बैठे हैं, हम उनके बुझे दिमागों में फिर से उत्साह जगाएंगे। तो इस पैराग्राफ में हमें क्या बताया है, जो लोग अपने आप हार गए हैं, उम्मीद हार गए हैं, वो हार कर बैठे हुए हैं, उनको हम उनके दिमाग में ये बताएंगे कि हमें अपने देश की सेवा करनी चाहिए, कभी भी ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि हम हार चुके हैं, हम कुछ नहीं हारे हैं, हम अपनी दुनिया के लिए, अपने अपने भारत के लिए कुछ ना कुछ कर सकते हैं। उनके अंदर फिर से उत्साह जगाएंगे।
आगे है, रोको मत आगे बढ़ने दो, आज़ादी के दीवाने हैं हम, मृत भूमि की सेवा में अपना सर्वस्व लगाएंगे। क्या बोल रहे हैं इसमें? रोको मत, हमें का जो काम हम कर रहे हैं हमें रोको मत, हमें आगे बढ़ने दो। आज़ादी के दीप जगाएंगे कि हम अपने देश को अच्छे से आज़ाद करवाएंगे और सभी को खुश रखेंगे। मृत्यु भूमि क्या होती है? मृत्यु भूमि होती है जन्मभूमि, जहाँ हमने जन्म लिया है उसकी सेवा करेंगे और अपना सर्व से सब क्या होता है, सर्व सब होता है, सब कुछ, अपना सब कुछ लगा देंगे, अपनी पूरी जान लगा देंगे अपने मृत्यु भूमि को अमर रखने के लिए। आगे है, हम उन वीरों के बच्चे हैं जो धुन के पक्के सच्चे थे, हम उनका मान बढ़ाएंगे, सच्चे सपूत कहलाएंगे। तो इसमें क्या बोला है, हम उन वीर बच्चों, हम उनके वीर बच्चे हैं, <clears throat> उन सिपाहियों के बच्चे हैं जो अपने धुन मतलब लगन, अपनी लगन के पक्के हैं और सच्चे हैं। कि उनकी लगन क्या होती है सिपाहियों की, वो अपना काम पूरी लगन से करते हैं, अपना घर बार छोड़कर हमारी सेवा करते हैं। हम उनका मान बढ़ाएंगे, ठीक है, और सच्चे सपूत कहलाएंगे। क्या कह रहे हैं? अच्छे सपूत कहलाएंगे, अच्छे बच्चे कहलाएंगे, उन अपनी दुनिया की, अपनी, अपने समाज की, अपने भारत की सेवा करेंगे, ठीक है। और ये पोएम हमें किसने लिखी है? पंडित रामन रेश त्रिपाठी ने। किसने लिखी है? राम नरेश त्रिपाठी ने लिखी है। तो ये हमने चैप्टर नंबर फोर रीड किया है हिंदी का, है शौक यही अरमान यही। धन्यवाद बच्चों।